Hello friends, I am Nisha. Nisha food crush में आप सबका स्वागत है। आज मैं निशा की रसोई में बनाने जा रही हूँ बेसन का हलवा। बिल्कुल दानेदार, स्वादिष्ट गर्मा गर्म हलवा जब ये खाया जाता है ठंडियों के मौसम में मज़ा ही आ जाता है। तो ज़रूर बना के ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। ठंड के मौसम में गाजर का हलवा, मूंग दाल का हलवा और बेसन का हलवा खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। इसे व्रत में भी बना के खा सकते हैं और हफ़्ते भर स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करें। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी बेसन ले लिया है फ्रेंड्स, और ये बेसन अच्छी क्वालिटी का लीजिएगा, बिल्कुल महीन वाला हो, बिल्कुल बारीक। और इसे मैंने चाल कर ले लिया है और यहाँ पर मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी है। अब हम अपने बेसन को इसमें रोस्ट करेंगे। तो बिना घी, बिना किसी तेल के आप पहले रोस्ट करिएगा तो जो हम हलवा बनाने का प्रोसेस है ना, वो थोड़ा कम हो जाता है। और इसको हम इस तरह से गैस का फ्लेम लो करके ही हमें भूनना है। और ये किस तरह से दानेदार बनेगा वो भी मैं ट्रिक आपको बताऊंगी। बिल्कुल दानेदार हलवा बनकर रेडी होगा, बिना दूध बिना मावा के। ये इतना टेस्टी लगेगा कि आपको विश्वास नहीं होगा कि आप बेसन से भी इतना स्वादिष्ट हलवा बना सकते हैं। जिन्होंने नहीं खाया वो इस तरह से अगर एक बार बना के खा लेंगे उन्हें बहुत पसंद आएगा। इस तरह से इसको भून लिया मैंने कुछ मिनट्स के लिए। अब दानेदार बनाने के लिए यहाँ पर मैं दो चम्मच बारीक वाली सूजी डालूँगी। सूजी आप कोई भी डाल सकते हैं, मोटी पतली कोई भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे ही साथ ही साथ हम दो तीन मिनट भून लेंगे। गैस का फ्लेम फ्रेंड्स लो रख के ही इसको भूनिएगा और चलाते जाइएगा, जिससे कि बेसन का सारा जो पूरा बेसन है उसका इक्वली कलर आकर रेडी हो। तो यहाँ पर दो तीन मिनट हमने भून लिया है। बेसन कैसे भुना हुआ पता चलेगा, इसमें से सौंधी सौंधी बेसन की खुशबू आएगी, इससे पता चलेगा कि हमारा बेसन अच्छे से भुन गया है, इसका कच्चापन दूर हो गया है। और यहाँ पर मैंने जिस कटोरी से बेसन लिया था उसी कटोरी से ही हमने घी लिया है। तो आप इसे रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं, मगर आपको पता है कि घी में जो भी चीज़ें बनती हैं उसका स्वाद ही ठंड के मौसम में देसी घी का हलवा, बेसन का हलवा बहुत ही स्वादिष्ट होता है। जब बेसन और देसी घी एक साथ पड़कर जब भुना जाता है उसकी खुशबू पूरे घर में महक जाती है। तो यहाँ पर मैं चार चम्मच करीब देसी घी डालकर इसे अच्छे से भून लूँगी। आप नहीं पसंद करते हैं देसी घी तो आप यहाँ पर रिफाइंड ऑयल या जो भी ऑयल आप पसंद करते हैं वो डालिएगा, मगर मस्टर्ड ऑयल में इसे नहीं बनाना है, सरसों के तेल में नहीं बनाना है। तो यहाँ पर मैंने चार चम्मच घी डालकर इसे अच्छे से भून लेंगे।
घी ये पूरा इसी में पड़ेगा, मगर कैसे कैसे डालेगा ये आपको मैं दिखाती जाऊँगी। घी डालने के बाद जब हमने भुना है दो मिनट करीब तो ये इस तरह से दिखेगा। आप देख सकते हो कितना प्यारा कलर आ रहा है इस पर और घी भी इसने एब्जॉर्ब कर लिया है। घी अभी और डलेगा और उसके साथ ही साथ हम यहाँ पर देखिए और घी डाल देंगे। ये पाँच से पाँच कम चम्मच होगा और डालने का मतलब ये पूरा जो घी है इसी में पड़ेगा, मगर थोड़ा थोड़ा देर हमें रुक के डालना और घी डालने के बाद जब अब ये बेसन अच्छे से मेल्ट होगा ना, बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा, उससे ही हमें पता चलेगा हमारा बेसन बिल्कुल हलवा बनने के लिए रेडी हो गया। तो बस इस तरह से दो मिनट हमें इसे चलाते हुए भून लेना है। और इधर मैंने एक फ्राई पैन रख लिया है, इसमें मैं ड्राई फ्रूट को फ्राई करूँगी। जो भी ड्राई फ्रूट आपको पसंद हो, एक चम्मच घी डालकर मैं इसमें फ्राई करूँगी। खड़े ड्राई फ्रूट हमको जब अगर हम फ्राई करेंगे तो इससे घी भी वेस्ट नहीं होगा, हमारे ड्राई फ्रूट भी नहीं जलेंगे। तो यहाँ पर मैं कुछ काजू और बादाम को अच्छे से इसमें फ्राई कर लूँगी, बस कलर चेंज होने तक, ज़्यादा देर नहीं, गैस का फ्लेम लो रख के ही हमें बस थोड़ी देर तक बस उससे कलर चेंज हो जाए, इसमें अच्छा सा कलर आ जाए। बस अब यहाँ पर हम देखिए हल्का हल्का कलर आ गया, अब यहाँ पे हम इसे निकाल लेंगे। इसी घी में जो बचा है हम किशमिश को भी भून लेंगे। किशमिश को हमें ज़्यादा देर नहीं भूनना है फ्रेंड्स, बस हल्का सा कलर चेंज हो, जब किशमिश भून गैस का फ्लेम फ्रेंड्स यहाँ बंद कर देंगे। और उसके बाद जब किशमिश हल्की सी फूलने लगे, बस यहाँ पर हम निकाल लेंगे, क्योंकि किशमिश को ज़्यादा देर भूनने पर उसका जला स्वाद अच्छा नहीं लगेगा। ज़्यादा फूल जाएगी तो उसका स्वाद भी जला जला सा लगेगा। तो यहाँ पर अब मैंने निकाल लूँगी किशमिश को, देखिए कलर चेंज होने लगा है। जो पैन गर्म होता है उसी में ही अच्छे से घी और पैन के गर्म होने में ही अच्छे से भुन जाती है। बस इस जगह पे हमें इसे निकाल लेना है। और पैन में अगर घी बच जाता है तो इसी में डाल लीजिएगा। तो देखिए हमें भूनते हुए पूरा बेसन, सूखा बेसन से लेकर घी के साथ पाँच मिनट छः मिनट हो गए हैं। ये इस तरह से दिख रहा है, बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में आ गया है ना बेसन। घी के साथ अच्छे से इसकी भुनाई होने पर इस तरह से दिखेगा और बिल्कुल दानेदार बनकर रेडी होगा। यहाँ पर मैंने जितना बेसन लिया था उसी कटोरी से ही मैंने यहाँ पे चीनी ले ली है। चीनी को साथ ही साथ हमें भूनना है। जो भी फ्रेंड्स इसमें मेजरमेंट आप लोगे ना, बिल्कुल परफेक्ट, कोई भी ग्लास कटोरी कुछ भी आप जिससे भी आप मेजरमेंट कर रहे हैं उसे एक बर्तन सेलेक्ट कर लीजिए, उसी से आराम से आप पूरा परफेक्ट हलवा बनाकर रेडी कर लेंगे। चीनी यहाँ मेल्ट नहीं होगी, बस इससे चीनी का जो पिघलेगी उसका जो कलर आएगा इस हलवे में ना और टेस्ट, उससे बहुत ही टेस्टी हलवा लगता है। और ये ज़्यादा मीठा नहीं होगा फ्रेंड्स, अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप चीनी यहाँ थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर ये बिल्कुल बराबर मीठा होगा, ज़्यादा मीठा भी नहीं और ज़्यादा फीका भी नहीं रहेगा। तो यहाँ पर दो मिनट हम चीनी के साथ भी इसको भून लेंगे और इसका कलर बहुत अच्छा आया। अब यहाँ पर मैं एक गिलास पानी डाली, जो मैंने कटोरी ली थी उसी कटोरी से मैं दो कटोरी करीब पानी डालूँगी। तो मैंने ग्लास में मेजरमेंट करके रख लिया था, तो एक गिलास मैंने डाल दिया है, आधी गिलास मैं और डालूँगी पानी। तो पहले अच्छे से हमें इसे मिक्स कर लेना है अगर आप बेसन मिक्स करने में दिक्कत हो रही है तो गैस का फ्लेम लो करके या बंद करके ही बेसन अच्छे से पानी के साथ मिक्स करिए। मैंने यहाँ पे लो कर दिया है और अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम और पानी डालेंगे। तो यहाँ पर मैं आधे गिलास पानी और डाल दे रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। आप देख सकते हो कि बेसन के हलवे का कलर है, कितना अच्छा आया है, इतना येलो सा आया है, बहुत ही अच्छा लगेगा कलर। बेसन अगर मेरे तरीके से आप हलवा बनाओगे और बेसन भूनोगे तो बिल्कुल परफेक्ट कलर आएगा। वीडियो को लास्ट तक देखते हुए आप इसको फॉलो करिएगा, आपका हलवा बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होगा। तो यहाँ पर इस तरह से हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है कि कोई भी इसमें लम्स ना रह जाए। तो आप देख सकते हैं कोई भी लम्स नहीं है और इसको हमें अच्छे से मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए पकाना है। इसे हमें रोकना नहीं है, पशुला चलाते ही जाना है, जैसे कि हमारा हलवा लगे भी ना। और यहाँ पर मैंने ड्राई फ्रूट्स को कट कर लिया है जो हमने फ्राई किए थे देसी घी में। तो यहाँ पर हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे और थोड़े हम गार्निशिंग के लिए रखेंगे। तो इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। हाई फ्लेम मत करिएगा, क्योंकि अगर हाई फ्लेम करेंगे तो बेसन ऊपर छटकता है, हाथ जलने का डर रहेगा। आप लो फ्लेम पे या फिर मीडियम फ्लेम पे कर सकते हैं। तो मैंने मीडियम फ्लेम पे इसे दो मिनट पका लिया। आप देख सकते हो बेसन का हलवा गाढ़ा होने लगा और साइड साइड से घी रिलीज़ करने लगा है। तो जब ये घी रिलीज़ होने लगा है तो इससे ही पता चल रहा है कि हमारा हलवा बनकर रेडी होने वाला है। तो अब यहाँ पर हमें फ्लेवर के लिए मैं आधा चम्मच इलायची पाउडर डाल रही हूँ। आप चाहें तो डालिएगा या फिर इसे छोड़ भी सकते हैं। अगर आपको इलायची पाउडर का टेस्ट पसंद है तो ज़रूर डाल लीजिएगा। और नहीं पसंद है तो बेसन का ही अपना एक स्वाद और फ्लेवर होता है, वही रखिएगा। या आप यहाँ पे केवड़ा या गुलाब जल भी डाल सकते हैं। तो देखिए मैंने पूरी घी जो लिया था देसी घी पूरा डाल लिया है। अब जो घी यहाँ बचा हुआ है थोड़ा सा दो तीन चम्मच अब मैं ऊपर से डाल दूँगी। हमारा हलवा बनकर रेडी हो गया है फ्रेंड्स। अब इसे हम अच्छे से डालकर चला लेना है। गैस का फ्लेम यहाँ बंद कर देना है और अच्छे अच्छे से मिक्स कर लेना है ऊपर। तो फ्रेंड्स अच्छे से मिक्स करने पे जब इसमें देसी घी ऊपर से हलवे में पड़ता है तो इसका स्वाद ही बढ़ जाता है और बहुत ही टेस्टी लगेगा। इस तरह से आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा मेरा फॉलो मेरी वीडियो को फॉलो करते हुए। तो यहाँ पे अच्छे से हमें मिक्स कर लिया, गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब इसे हम आपको दिखा दें कि किस तरह से हमारा हलवा बनकर रेडी हुआ है और किस तरह से बनेगा तो आपको पता चलेगा। तो आप देख सकते हो हलवे ने जो बेसन है वो बिल्कुल पैन छोड़ दिया है, पैन में चिपका कहीं से भी नहीं है। इस तरह से ये डो बन जाएगा और आप जब चलाओगे तो ये अपनी जगह से मूवमेंट करेगा। तो आप देख सकते हो ये हर साइड से आप चला रहे हैं तो ये मूवमेंट कर रहा है। बस यहाँ पे हमारा हलवा बनकर रेडी हो गया है। तो देखिए मैंने इसको सर्व कर लिया है और ड्राई फ्रूट से गार्निश कर लिया है। तो कितना पर, प्यारा लग रहा है कलर में भी और कितना दानेदार बना है, आप देख सकते हैं कि कितना दानेदार बना है। और ठंडा होगा ये हलवा तो और दानेदार लगता है। तो आप इस ठंडी में इसे बना खाइए फ्रेंड्स और अपनी फ्रेंड्स फैमिली को ज़रूर खिलाइए, सबको बहुत पसंद आएगा, आपको तारीफ़ ही मिलेगी।
और अगर रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं या फ़र्स्ट टाइम विज़िट किया तो उसे सब्सक्राइब करना और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye, thanks for watching this video.